नमस्कार, आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं ayurvedic उपचार। दोस्तों, गर्मियों के सीजन में आम खाना हर किसी को बहुत पसंद होता है क्योंकि इसमें विटामिन ए, विटामिन सी और इसके अलावा कॉपर, मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे मिनरल्स भी पाए जाते हैं। फलों का राजा कहा जाता है और स्वादिष्ट होता है। केवल आम ही नहीं, आपको जान करके हैरानी होगी कि आम की पत्तियां भी उससे कई गुना ज़्यादा लाभकारी होती हैं जितना कि आम है। जी हाँ, इसे हर्बल मेडिसिन की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। आम की नई पत्तियां लाल होती हैं, जबकि पुरानी हो जाने पर इसकी पत्तियां डार्क हरी हो जाती हैं और धीरे-धीरे ये पीली होने लगती हैं। इन पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाए जाते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से काफ़ी लाभदायक होती हैं। तो इनके इस्तेमाल के तरीके के बारे में और फ़ायदे के बारे में आज के इस video में पूर्णतः जानते हैं। video को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, हमें बहुत खुशी मिलती है और लोगों को एक अच्छी जानकारी मिल जाती है। तो कर दीजिए लाइक, शेयर और कमेंट। आइए जानते हैं सबसे पहला फ़ायदा। मान लीजिए किसी को अगर किडनी स्टोन की समस्या है, उसे दूर करने के लिए ये बहुत ही अच्छी औषधि है। किडनी में जमा होने वाले स्टोन्स से भी राहत दिलाती है। आम के पत्तों को पीस करके इसे रात भर के लिए आपको पानी में मिला करके रख देना होगा। इसके बाद इसे सुबह उठ करके पीना होगा। इससे किडनी में होने वाले स्टोन को नष्ट कर सकते हैं आप आसानी से। इसके अलावा श्वास संबंधी बीमारियों से ये राहत दिलाती है। कोल्ड, ब्रोंकाइटिस और अस्थमा जैसी बीमारियों के लिए ये काफ़ी कारगर साबित होता है। आम की कुछ पत्तियों को पानी में उबाल लीजिए और इसमें थोड़ी शहद मिला लीजिए। इस पानी को आपको पीना है। इससे गायब हुई आवाज़ भी वापस आ सकती है। इसके अलावा पेट इससे साफ रहता है। पेट खराब होने जैसी समस्या में आम की पत्तियां रामबाण औषधि की तरह से कार्य करती हैं। आम की पत्तियों को सुखा करके उसका पाउडर बना लीजिए, फिर इसे पानी में मिला करके दिन में दो से तीन बार पीजिए। नियमित तौर पर इसे पीने से पेट के सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं और आपका पेट बिल्कुल साफ हो जाता है। इसके अलावा कान के दर्द से राहत मिलती है। आम की पत्तियां कानों के दर्द से आपको राहत दिलाती हैं। कान का दर्द बहुत असहनीय होता है। आम के पत्तों को निचोड़ करके इसका जूस निकाल लीजिए और इसकी कुछ बूंद को कानों में डाल दीजिए। इससे कानों का दर्द बहुत जल्दी ही दूर हो जाता है। ध्यान रखिए कि इस्तेमाल करने से पहले इस जूस को थोड़ा सा गुनगुना कर लीजिए और फिर ठंडा हो जाने दीजिए, इसके बाद डालिएगा। जले में राहत देता है ये। जी हाँ, जिस जगह पर आपकी स्किन जल जाए या जल गई है वहाँ पर आपको आम की पत्तियों को रखना है। इससे त्वचा जल्दी सही होती है और जलन से भी आपको राहत मिलती है। इसके अलावा आम की पत्तियां हिचकी को भी बंद करती हैं। गले की अन्य समस्या और हिचकी आने की आदत को ये ख़त्म करता है। आम की कुछ पत्तियों को जला करके इसका धुएं को श्वास के जरिए अपने अंदर लीजिए। इससे गले की समस्या और हिचकी ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा थकान दूर होती है, बेचैनी और थकान से आपको राहत मिलती है। आम की कुछ पत्तियों को इसके लिए आपको अपने नहाने के पानी में मिलाना है और इससे स्नान करना है। इससे बॉडी तरोताज़ा हो जाती है, साथ ही साथ थकान और बेचैनी से राहत मिलती है। इन तकलीफ़ों से निजात पाने के लिए gharelu nuskhe के तौर पर आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की औषधि के रूप में कार्य करती है। तो इसीलिए आम की पत्तियों को घर लाइए, क्योंकि इसका आपको बहुत पैसा भी नहीं लगना है, आपको आसानी से मिल जाएगा और इन पत्तियों से स्वास्थ्य लाभ ज़रूर प्राप्त कीजिए। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई video में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।